बीते दिन राजधानी देहरादून के अभिमन्यु cricket ग्राउंड पर सीएम 11 और bjp Yuva Morcha 11 के बीच cricket मैच खेला गया। इस मैच में मुख्यमंत्री 11 की टीम विजयी रही। CM Pushkar Singh Dhami की कप्तानी में मुख्यमंत्री 11 की टीम ने 7 ओवर के मैच में 2 विकेट खोकर 49 रन बनाए। मुख्यमंत्री धामी ने नाबाद 14 रन बनाए। इस दौरान सीएम धामी ने मैच विनिंग पारी खेली, लेकिन खेलते समय सीएम धामी की उंगली में चोट लग गई थी। आज मुख्यमंत्री चोट को दिखाने दून हॉस्पिटल पहुंचे। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने दून अस्पताल का औचक निरीक्षण किया। उन्होंने इस दौरान वहां पर चल रहे निर्माण के निरीक्षण के अलावा दून अस्पताल पहुंचे कई मरीजों से बातचीत की, साथ ही व्यवस्थाओं को लेकर अधिकारियों को निर्देशित किया। दून अस्पताल के head professor doctor Chetan Giloti ने बताया कि मुख्यमंत्री के 4 फिंगर के बेस पर हेयरलाइन फ्रैक्चर है, वहीं इसके अलावा उंगली में सूजन काफी है। मुख्यमंत्री को डायबिटीज भी है जो कि कंट्रोल में है, इसलिए उन्हें कच्चा प्लास्टर लगा दिया गया है और हफ्ते भर बाद उन्हें कच्चा प्लास्टर हटाकर पक्का प्लास्टर लगाया जाएगा। डॉक्टर का कहना है कि सीएम की उंगली पूरी तरह ठीक होने में 1.5 से 2 महीने लगेंगे। सीएम ने बड़ी सरलता के साथ मीडिया के समक्ष ये जानकारी देते हुए कहा कि वो अपना काम जारी रखेंगे और प्लास्टर भी पहनेंगे। वहीं डॉक्टर्स का कहना है कि हेयरलाइन फ्रैक्चर में चिंताजनक कुछ नहीं है, पर सावधानी बरतनी होगी। बता दें कि टीम इंडिया के विकेट कीपर ऋषभ पंत ने uttarakhand के लोगों के बीच खेल और सामान्य स्वास्थ्य को बढ़ावा देने में सर्वश्रेष्ठ योगदान देने का संकल्प लिया है। uttarakhand के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने पंत को राज्य का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। सीएम धामी ने कहा कि भारत के बेहतरीन cricket खिलाड़ियों में से एक युवाओं के आदर्श और uttarakhand के लाल ऋषभ पंत को हमारी सरकार ने राज्य के युवाओं को खेलकूद एवं जन स्वास्थ्य के प्रति प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से राज्य ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है।
एक्सरा हुआ है तो उसमें फ्रैक्चर निकला है, डॉक्टरों ने प्लास्टर कर दिया है और कह रहे हैं कि 4 हफ्ते तक जो है प्लास्टर रहेगा, तो कोई नहीं, छोटी चोट है, ठीक हो जाएगी।
आप अपनी एक्टिविटीज जारी रखेंगे बाकी?
हाँ, निश्चित रूप से मैं जा रहा हूँ अभी दौरे पर।
Bureau report, Nation One.